नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास पेशकश India Health में। मैं हूं आपके साथ अमित शर्मा। India Health में हम हर बार अलग-अलग मेडिकल टॉपिक्स पर डिस्कशन करते हैं और आज हमारा जो टॉपिक है वो है homeopathy. इस पर आज हम चर्चा करेंगे और इसके लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है DR Nita Sharma, जो पेशे से होम्योपैथिक सुपर स्पेशलिस्ट है। तो चलिए इस कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं। I I C R Pune research centre से इन्होंने डिग्री प्राप्त की है। आपने पुणे रिसर्च इंस्टीट्यूट में अपनी सेवाएं दी हैं। साल 2000 में आप रिसर्च इंस्टीट्यूट पुणे में चयनित होने वाली पहली प्रतिभागी थीं। रायपुर शहर में आपका अपना रिसर्च क्लिनिक है, जहां बीएचएमएस के विद्यार्थियों को आप ट्रेनिंग भी देती हैं। डॉक्टर नीता अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस में chhattisgarh को संबोधित भी कर चुकी हैं, जिसके लिए उन्हें अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से नवाजा गया है और आपकी निःशुल्क समाज सेवा और homeopathy के लिए आपको विभिन्न अवार्डों से भी नवाजा गया है, जैसे अवार्ड ऑफ एक्सीलेंसी, जीवन रक्षक सम्मान, अग्रणी, Aparajita, Manikarnika, corona warrior, governor award, इसके अलावा भी और बहुत कुछ। आपको संगीत का प्रेमी कहा जाता है। आप अंचल में एकमात्र फीमेल हवाईयन गिटारिस्ट हैं। आप rhythm queen central India only girls band की डायरेक्टर और कोऑर्डिनेटर हैं और बैंड में लीड सिंगर और मेलोडी का प्लेयर मुंह से बजाने वाला एक वाद्य यंत्र है। और गेस्ट आर्टिस्ट अभिनेत्री के रूप में जोहार chhattisgarh से आप में आप काम कर चुकी हैं और आपने बहुत सारे निःशुल्क सेवा कार्य कर समाज में एक उत्थान की अनूठी मिसाल कायम की है। तो उपलब्धियां बहुत सारी हैं, लेकिन homeopathy की उपलब्धियों की यदि हम बात करें तो मैम, आज के दौर में जहां एलोपैथी पद्धति को काफी हावी माना जाता है इलाज के लिए, homeopathy निश्चित तौर पर एक बहुत प्राचीन पद्धति है, काफी समय से इसका इलाज भी लोग ले रहे हैं, लाभ भी ले रहे हैं, लेकिन इस पद्धति को, homeopathy को हम किस तरह से समझ सकते हैं?
जी, tv24 में आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद, जहाँ पे मुझे इस प्लेटफॉर्म से homeopathy के बारे में जानकारी देने के लिए आप लोगों ने मुझे यहाँ पे बुलाया है। एक्चुअली आज का जो समय है, homeopathy, एलोपैथी, आयुर्वेदा, ये कोई किसी को अभी हम हावी नहीं कर सकते, क्योंकि हर पैथी का अपना एक साइंस होता है और आज का जो समय हम इंटीग्रेट करके ही काम करते हैं। हमें जिस पैथी की ज़रूरत होती है उसकी मदद लेकर के हम मरीज़ को, हमारा मेन मुख्य उद्देश्य होता है मरीज़ को ठीक करना। जहाँ तक सवाल है कि homeopathy कैसे काम करती है और क्या है, एक्चुअली homeopathy जो है एक स्पिरिचुअल साइंस के अलावा ये तीनों प्लेन्स पे काम करती है। जैसे एलोपैथिक साइंस में आपने देखा कि फिजिकली जो सिम्टम्स आते हैं, लक्षण आते हैं, उनको ट्रीट किया जाता है। लेकिन होम्योपैथिक साइंस में हम तीनों प्लेन्स यानी हमारे जो स्पिरिचुअल प्लेन, मेंटल प्लेन और फिजिकल प्लेन्स होते हैं, इन तीनों पे ही इस मेडिसिन का जो असर होता है तभी इसे होलिस्टिक ट्रीटमेंट कहा जाता है। ज़्यादातर हम होम्योपैथी में क्या करते हैं, जब हमारे पास जब मरीज आते हैं तो हमारी जो काउंसलिंग जो होती है वो उनके जीवन की शैली, उनके जीवन में जो घटनाएं हुई, उसका उसका क्या असर हुआ, उसके जो कारण होता है, जो मुख्य जो कॉज, रूट कॉज जिसे हम कहते हैं, हम उसे खोजने की कोशिश करते हैं और इसका काफ़ी गहन अध्ययन करने के बाद उस व्यक्ति की जो दवा होती है वो उस पर असर करती है और फिर इस तरह से होम्योपैथी में जड़ से उसका इलाज होता है। जैसे कि एक एग्जाम्पल देके मैं बताऊंगी, जैसे कि स्पिरिचुअल अगर कोई व्यक्ति है तो उसका एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन पॉजिटिविटी से उसका ट्रीटमेंट हीलिंग प्रोसेस है, ये हीलिंग प्रोसेस है। तो वैसे ही मेंटल प्लेन में अगर किसी को कोई भावनात्मक चोट पहुंची है तो उसका भी इलाज होम्योपैथी में होता है। और बीमारी आती कैसे, इसका मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देके जर्नी समझाऊंगी।
जी।
हमेशा हमारे जीवन में कुछ ना कुछ तनाव तो रहते ही हैं, है ना, बचपन से लेके अभी तक। तो उन घटनाओं का, उन तनाव का हमारे जीवन पे, हमारे ऊपर असर होता है। तो हर व्यक्ति का एक थ्रेशोल्ड एनर्जी होती है, थ्रेशोल्ड लिमिट होती है। जैसे एक रबर बैंड होता है ना, आप उसको खींचते जाएं खींचते जाएं, उसके बाद में जो ब्रेक होती है, उसी प्रकार अपना ह्यूमन माइंड अगर किसी घटना से, उस अवस्था से या नेगेटिव एनर्जी से भरपूर है तो उसका असर फिर हमारे जीवन पे पड़ता है, हमारे मन पे पड़ता है। तो मन पहले बीमार होता है, उसके बाद फिर तन, तन पे आती बीमारी तब आती है जब उस व्यक्ति का ब्रेकडाउन होता है। तो इस जर्नी को हमें बहुत ध्यान से समझना होता है और फिर उसका होलिस्टिकली उस पर्सनालिटी को समझ के, उसके स्वभाव को, उसके मूल स्वभाव को समझ के फिर वो बीमारी कैसे आई और अब ये पर्सन हमारे पास कैसे आया, उसकी दवा होती है। तो इसलिए इसे होलिस्टिक ट्रीटमेंट कहा जाता है।
बिल्कुल, होलिस्टिक ट्रीटमेंट इसे इस वजह से कहा जाता है। कई बार ऐसा भी देखने को मिलता है मैम कि हार्मोनल इम्बैलेंस की परेशानी काफी लोगों को होती है।
जी।
इस परेशानी में कितनी कारगर होम्योपैथी साबित होती है?
जी, हार्मोनल इम्बैलेंस बहुत कॉमन होती जा रही है और उसका जो रूट है वो है हार्मोन्स।
जी।
तो हम जहाँ तक देखते हैं कि हार्मोन्स का और जो हमारा इमोशंस का जो सेंटर होता है वो एक ही होता है।
जी।
अगर आपके लाइफ में कुछ डिस्टर्बेंसेस चल रहे हैं, हैं तो उसका असर आपके हार्मोनल सिस्टम पे पड़ता है और फिर हार्मोनल सिस्टम एक बहुत बड़ा बड़ा सिस्टम होता है, उसके अंदर में फिर सारे ऑर्गन सिस्टम आते हैं, तो उसका धीरे धीरे ग्रेजुअली उसका असर होता है।
हम्म।
उसके बाद में अगर उस पर्सन का वो ऑर्गन वीक है तो वहाँ पे जाके बीमारी बैठ जाती है, जिसके लिए फिर हमेशा लंबे समय तक के दवा खानी होती है।
जी। हम्म।
एक एग्जाम्पल बताऊंगी कि आजकल पीसीओडी की जो बीमारियां बहुत चल रही हैं, जिसमें लड़कियों में आमतौर पे देखा जाता है कि मेंसेस की प्रॉब्लम होती है, मेंसेस बंद हो जाते हैं, इरेगुलर हो जाते हैं और एक समय पर कई समय, महीनों या सालों तक पीरियड्स आते ही नहीं हैं, माहवारी कहते हैं उसे।
जी। हम्म। जी। हम्म। जी।
तो इस तरह की जो शुरुआत होती तो आपने देखा होगा कि काफ़ी मोटापा आ जाता है, चिड़चिड़ापन, डिप्रेशन, तो ये सब हार्मोनल के कॉम्प्लिकेशन या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं।
हम्म। जी।
तो ऐसे में कुछ साइंस में हार्मोनल पिल्स खिलाई जाती हैं, लेकिन होम्योपैथिक में इसका नेचुरल ट्रीटमेंट होता है, नेचुरल नेचुरल मेडिसिन से इसका ट्रीटमेंट होता है कि जहाँ पे जो डिस्टर्बेंसेज आया हार्मोन्स के लेवल पे उसको ठीक किया जाता है और उसके बाद में सारी चीज़ें फिर ठीक होती हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी।
तो इस तरह की ये पद्धति है।
हम्म।
और आज के समय में जो बीमारी आने से भी पहले यदि हमें किसी की हिस्ट्री पता चल गई कि माँ को भी ये इस तरह की बीमारी थी या नाना नानी को इस तरह की प्रॉब्लम्स थी, तो हम हेल्दी कंडीशन में भी हम उस दवा को दे करके हम उसे बचा सकते हैं।
जी। हम्म। बिल्कुल। और मैम देखा ये भी गया है कि जब भी आ, किसी तरह का ट्रीटमेंट दिया जाता है तो पूरा फैमिली बैकग्राउंड पता किया जाता है, जेनेटिक्स को पढ़ा जाता है कि क्या ये बीमारियां अनुवांशिक हैं।
बिल्कुल
तो क्या इसका एक पूरा लंबा प्रोसेस आप होम्योपैथी में भी फॉलो करते हैं?
बिल्कुल।
जी।
यहाँ तक कि कॉन्शियस माइंड, सबकॉन्शियस माइंड, आप अवचेतन मन, चेतन मन, ये सारे चीज़ों को भी हम ध्यान में रखते हैं।
जी।
यहाँ तक कि हम उसको सपने कैसे आ रहे हैं उसका भी एनालिसिस होता है।
हम्म।
बहुत डीप स्टडी होती, बहुत डेप्थ में होती, तब कहीं जाके वो पर्सन क्यों बीमार हुआ, वाई ही इज सफरिंग और शी इज सफरिंग, उस सफरिंग्स के कारण को ढूंढना होता है हमें।
जी। हम्म।
और जब वो ढूंढ करके उसका कॉज का यानी उसके कारण का रूट कॉज को हम ट्रीट करते हैं तो सारी बीमारी अचानक सारी लाइन अप हो जाती है।
जी।
जैसे कि फॉर एग्जांपल हार्मोनल इम्बैलेंस हुआ तो क्या होता है, जनरली जो फीमेल्स होती हैं हार्मोनल सप्लीमेंट्स लेते हैं।
जी। हम्म।
हार्मोनल सप्लीमेंट्स जा करके सिर्फ ब्लड में घुल जाएंगी और वो चीज़ें मेंटेन रहती, इसलिए कई दवाओं को कई सालों तक या फिर ज़िंदगी भर भी खानी पड़ती है।
जी। हम्म।
लेकिन होम्योपैथी में क्या होता है कि ऑर्गन को ट्रीट किया जाता है, जहाँ पे उसका डिफेक्ट हुआ, जहाँ पे डैमेज हुआ, उसको रिपेयर करके फिर से पूरा उसे लाइन अप करके उसको नॉर्मल नॉर्मलसी बोलते हैं, उसको नॉर्मल रूप में वापस से वो फंक्शन कर सके, इस स्थिति में ला करके।
जी। हम्म।
इसलिए इसका कोर्स होता है, इसका पूरा कोर्स होता है ताकि वो नॉर्मल में आ सके।
हम्म।
क्योंकि कोई भी चीज़ बिगड़ी हुई होती है तो उसे सुधारने में थोड़ा सा टाइम लगता ज़रूर है, लेकिन कुछ साइंसेज में क्या होता है कि तुरंत अपन गोली दिए, वो ब्लड लेवल में बराबर से वो बैलेंस की, लेकिन फिर वही चीज़ दोबारा होती है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो उस दोबारा होती है और जो बार बार होती है, है ना, उसको ख़त्म करने के लिए जिसको कहते हैं हम टेंडेंसी, है ना, उस टेंडेंसी को ख़त्म करने के लिए फिर पूरा कोर्स होता है और वो हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म हो जाती है।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल, क्योंकि किसी भी बीमारी का जड़ से खत्म होना बहुत जरूरी है, नहीं तो वो फिर से उभरती है और मरीज को बाद में और परेशानी होती है। हमने मैम इसके थोड़ी देर पहले हार्मोनल इंबैलेंस की बात की थी।
जी।
एक और बीमारी है थायराइड, जिसके मरीज आज लगातार हम देख रहे हैं कि बढ़ते जा रहे हैं, कम उम्र में भी लोगों को ये समस्या घेर रही है। थायराइड में होम्योपैथी कितनी कारगर और उपयोगी मानी जाती है?
जी देखिए, जैसे कि अपन ने स्टार्टिंग से जो चीज़ समझी हमने कि पहले बीमारी मन पे आती है, मेंटल इमोशनल हेल्थ की अगर हम बात करें तो इमो आजकल हर इंसान मेंटली सिक कहा जाता है ना, मानसिक तौर पे वो बीमार है।
जी। हम्म। हम्म।
कोई ज़रूरी नहीं कि शरीर की बीमारी दिखे तो ही हम डॉक्टर के पास जाएं।
जी।
मन की बीमारी के लिए लोग साइकेट्रिस्ट के पास जाते सोचते हैं कि हम पागलों के डॉक्टर के पास जा रहे हैं, तो ऐसे बिल्कुल नहीं सोचना चाहिए।
हम्म।
हार्मोन का सीधा सीधा रिलेशन है आपकी इमोशनल हेल्थ पे, और आपकी इमोशनल हेल्थ जब खराब होती है, फिर से वही चीज़ कहूँगी कि तनाव में रहने के कारण होती है, सारी जीवन शैली बदल चुकी है, लोगों का टॉलरेंस कम हो चुका है।
हम्म। जी।
तो इस तरह इसलिए आजकल हर घर घर में हमें थायराइड नाम की, थायराइड ही नहीं कैंसर भी बहुत प्रचलित, माने ये बहुत कॉमन होती जा रही हैं बीमारियां।
हम्म।
तो जो रही बात थायराइड की, तो उसमें क्या होता है, दूसरे साइंसेज में ज़िंदगी भर वो टैबलेट्स खानी होती है, फिर वो टैपर की जाती है यानी कम की जाती है, फिर ज़्यादा की जाती है।
जी।
अगेन वो फिर ब्लड में एज अ सप्लीमेंट जैसे ही, हार्मोन सप्लीमेंट जैसे ही काम करती है।
हम्म।
लेकिन होम्योपैथी प्रॉपर थायराइड के ऑर्गन को ठीक करती है, और उसको मुझे अगर ठीक करना है या हमें ठीक करना है एज अ होम्योपैथ, तो वापस से हमें उसके जीवन को पूरा समझना होता है।
हम्म। जी। हम्म।
और फिर उस पर्सनालिटी की जब दवा जाती है तब वो ऑर्गन ठीक होता है, खुद पर्सनालिटी के अंदर भी चेंजेस आते हैं।
जी।
विद इन थ्री फोर मंथ्स जो उस पर्सन के अंदर में जो भी प्रॉब्लम्स रही होगी, एक एग्जाम्पल देके मैं आपको समझाती हूँ कि ये थायराइड आई कैसे, तो आप समझ जाएंगे बीमारी घुसती कैसे।
हम्म। जी। बिल्कुल। जी। हम्म।
फॉर एग्जाम्पल, किसी के लाइफ में किसी के मदर या फादर का एक्सीडेंट हो गया या वो एक्सपायर हो गए या उनकी डेथ हो गई, तो उसका अचानक से किसी भी इंसान को शॉक लगता है, लगता है शॉक।
हम्म। बिल्कुल। जी।
तो जब हमें शॉक लगता है तो हमारा खुद का एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है, मेंटल डिफेंस मैकेनिज्म, उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाता, या अगर उसको धीरे धीरे एक्सेप्ट भी करता है तो डीप रूटेड वो जो ग्रीफ बोलते हैं हम उसको, दुख कहते हैं, है ना, वो दुख को कहीं ना कहीं कोने में वो संभाल के रखता है, जो कि वो जाता नहीं है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
और इस तरह से वो दुख को पाल लेने की वजह से लंबे समय तक वो एक अवस्था बन गई, दुख की अवस्था बन गई।
जी।
और अगर मान लो वो किसी को कह भी नहीं रहा और मन ही मन में वो दुखी है, उन यादों में है, काम तो कर रहा है लेकिन वो दुख को बहुत पाल रहा है, तो एक जो अवस्था बनी वो ये, वो यही काफ़ी है आपके पूरे हार्मोनल सिस्टम को डिस्टर्ब करने के लिए।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो हम ये देखते कि ये घटना हुई, इतने लंबे समय तक ये अवस्था रही और फिर अब थायराइड के अंदर चेंजेस आना शुरू हुए हैं और रिपोर्ट्स में हम देखते हैं कि TSH level, T3 level, T4 सारे चेंजेस मिलेंगे। तो इस तरह से फिर हम बीमारी को समझ के फिर उसका ट्रीटमेंट करते हैं।
जी।
तो उससे क्या होता है, दुख से निकलने की भी इसमें दवा होती है। तो वो व्यक्ति अगर वो दुख, जैसे कांटा गया है, कांटा घुसा है, कांटा को अगर हम निकाल देंगे तो वो हीलिंग अपने आप होगी फिर।
हम्म। जी। हम्म।
तो यही होम्योपैथी का प्रोसेस होता है। वो दवा जाती है, उस कांटे को रिमूव करती है और फिर नया रिपेयर सिस्टम स्टार्ट हो जाता है, फिर बीमारी ठीक होती है।
बिल्कुल।
तो इस तरह से पूरा
यानी कि फिजिकल हीलिंग से ज्यादा यदि हम देखें मैम तो हम ये समझ पा रहे हैं कि इंटरनल हीलिंग करने का काम होम्योपैथी करती है।
एग्जैक्टली। देखिए कहते हैं ना, जैसे चोट लगी, घाव किसी किसी का जल्दी भर जाता है, किसी के किसी के घाव नहीं भरते।
जी।
उसी तरह मन की चोट होती है, मन के घाव लोग दिखाते नहीं हैं, उससे जूझते रहते हैं, रोज स्ट्रगल करते हैं, है ना।
हम्म। जी। हम्म।
तो वो ज़्यादा खतरनाक होता है। क्यों? क्योंकि वो साइलेंट रहता है।
हम्म।
इसलिए आपने देखा होगा आजकल की बीमारी साइलेंट ज़्यादा हो रही, साइलेंट किलर।
हम्म। बिल्कुल।
तो जैसी पर्सनालिटी, जैसे आप होते हो वैसी ही आपकी एक्सप्रेशंस बीमारी के रूप में सिम्टम्स वो पूरी बॉडी दिखाती है। तो हम तो पेशेंट की जो स्ट्रक्चर जब देखते हैं तो समझ जाते हैं इसके लाइफ में क्या हो रहा होगा और ये किस किन चीज़ों से गुजर रहे हैं।
हम्म। जी।
ये कई इंसान बहुत खुश मिजाज होते हैं, हंसमुख होते हैं, लेकिन आप देखेंगे दो दो तीन तीन चार चार किलो के ट्यूमर रहते हैं उनके अंदर।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
आपको लगेगा सब सही सलामत है, बट अंदर उनके क्या चल रहा है वही हम, वो दृष्टि से हम उस होम्योपैथी को देखते हैं और फिर उसको ठीक करते हैं।
जी।
जी
बिल्कुल। एक कॉमन चीज मैं आपसे ये भी पूछना चाहूंगा मैम, अक्सर ये एक ऐसी मान्यता लेकर लोग चलते हैं कि एलोपैथी में फास्ट रिलीफ मिलता है, होम्योपैथी में थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस है, यानी कि ये पैथी देर से काम करती है। तो कितना सच इस भ्रांति में है?
जी, ये जो भ्रांति है, मिथ बोलते हैं इसको, ये धारणा गलत है।
जी। हम्म।
क्योंकि क्या होता है, कई जैसे निगेटिव चीज़ सोसाइटी में अपन फैलाओ तो जल्दी फैलती है, है कि नहीं।
जी।
उसी तरह होम्योपैथिक फील्ड में तुरंत की तुरंत इलाज होता है और जो क्रॉनिक यानी पुरानी बीमारी होती है उसका रेगुलर थोड़ा बहुत दिनों का कोर्सेज चलते हैं।
हम्म। जी।
एग्जाम्पल दूंगी, जैसे मान लीजिए किसी को हेडेक हो रहा है, सीवियर हेडेक हो रहा है या वॉमिटिंग हो रही है, है ना, तो ऐसा नहीं, या हाई फीवर है उसको 103 104, तो ऐसा नहीं कि वो 3-4 दिन बाद या एक हफ्ते बाद ठीक होगा।
हम्म। जी। जी।
और कई लोग की भ्रांति ये भी है कि पहले ये होम्योपैथी में बढ़ाती है फिर घटाती है। अब आप ये बताइए, अगर किसी को बुखार है एक सौ सौ डिग्री बुखार, तो उसे थोड़ी ना हम 103 104 करेंगे फिर उसे ठीक करेंगे, तो ऐसा भी नहीं है।
हम्म।
तुरंत का तुरंत डोज रहता है। इवन आपको एग्जाम्पल और दूंगी, जैसे पेशेंट का एक्सीडेंट हुआ, हेड इंजरी हुई, कोमा में चले गया, तो आपके टीवी चैनल के माध्यम से मैं ये भी बताना चाहूँगी कि जितने भी एक्सीडेंटल केसेस होते हैं उसमें पूरा स्कल खोल के ऑपरेशन से उस क्लॉट को, यानी ब्रेन के अंदर जो क्लॉट होता है उसकी पूरी सर्जरी होती है, स्वेलिंग्स को हटाने की पूरी सर्जरी भी होती है।
जी। हम्म। हम्म।
अगर आप होम्योपैथी अगर हाई पावर्स में अगर वो मेडिसिन हम अगर देते हैं तो पेशेंट को कोमा से यानी अनकॉन्शियस स्टेट से भी हम उसको बाहर लाने की ताकत होती है।
हम्म।
तो ये जानकारी बहुत कम लोगों को है, तो ये स्पेशल जानकारी है सारे ऑडियंस के लिए जो लोग मुझे इस टीवी के माध्यम से देख पा रहे हैं।
जी। जी। जी मैम।
तो तुरंत का तुरंत इलाज होता है।
हम्म।
और जैसे एक एग्जांपल दूं कि अस्थमा के पेशेंट्स आते हैं हमारे पास, पंद्रह साल बीस साल इनहेलर्स लेके आते हैं, एलर्जीज रहती है, तो वो कहते हैं कि मैडम हमें ये इनहेलर छुड़वाना है, छुड़वाना है ये इनहेलर को।
जी। जी।
तो उस उस दौरान में हम जो ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं एकदम से बंद नहीं किया जा सकता किसी भी चीज़ को, धीरे धीरे करके बंद करते हैं।
हम्म। जी।
बीच बीच में कुछ एपिसोड्स आते हैं दमा के जिसमें सांस फूलती है, बुखार आता है, उस टाइम पे तुरंत की तुरंत दवा दे करके फिर वो कोर्सेज चालू होते हैं।
हम्म। जी।
इस तरह से करीब आठ नौ महीना छः महीना इस तरह के कोर्सेज होकर के बीमारी को ख़त्म किया जाता है। और ऐसे ख़त्म किया जाता है कि वो दोबारा आए ही मत।
जी। हम्म। यानी उसकी पुनरावृत्ति ना हो, दोबारा वो पेशेंट को परेशान ना करे। और इमरजेंसी केसेस की यदि हम बात करें तो उसमें होम्योपैथी की क्या भूमिका होती है?
जी, सबसे पहले फीमेल्स डिसऑर्डर्स की बात करूंगी। जैसे फीमेल डिसऑर्डर्स में होता क्या है कि आ, देखा होगा बच्चेदानियों की बीमारियां होती है, उसमें बहुत ज़्यादा माहवारी के दौरान ब्लीडिंग होती है, खास तौर पे मीनोपॉज जब आता है पैंतालीस साल के बाद, चालीस साल के बाद में, तो उस दौरान में काफ़ी ब्लीडिंग्स होती हैं या गांठें हो जाती हैं बच्चेदानी में, तो उसको सीधा ब्लीडिंग के कारण ऑपरेशन या सर्जरी उसका इलाज है।
जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
बट होम्योपैथी में भी ऐसे जो बच्चेदानी की जो बीमारियां होती है जिसमें गांठें होती है, ट्यूमर्स होते हैं, उसका भी बहुत अच्छा इलाज है जिसमें आप सर्जरी से बच सकते हैं। और दूसरी चीज़ है ओवेरियन सिस्ट, बड़े बड़े सिस्ट फॉर्म हो जाते हैं दस सेंटीमीटर, ग्यारह बारह सेंटीमीटर, उसका भी बहुत अच्छा ट्रीटमेंट होता है, पूरा रिग्रेस हो जाती है सिस्ट और क्योर हो जाता है।
हम्म। जी।
तो जैसे किसी को ब्लीडिंग हो रही है पंद्रह दिन बीस दिन, कई कई एक केस मैंने देखा था जिसमें नब्बे दिन से भी ऊपर तरह मेल्स में very is very common is heart problem, जैसे हार्ट अटैक्स हो जाते हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म। जी।
तो ये ज़रूरी नहीं कि अगर हार्ट में अगर पेन स्टार्ट हो गया, अटैक आ गया तो हम होम्योपैथी नहीं दें, हम तुरंत उसको आईसीयू में शिफ्ट करते हैं।
हम्म।
इंटीग्रेट कर इंटीग्रेशन चाहिए, यही समय होता है एलोपैथी एंड होम्योपैथी को मिलके काम करने का, ताकि वो अपने मेजर्स, क्योंकि ऑक्सिलरी मेजर्स हमें भी चाहिए, हमें भी साधन चाहिए, हम उन्हें एडमिट करते हैं और फिर अपनी दवा भी उन्हें हम देते हैं ताकि फर्दर अटैक्स या फर्दर उन्हें वो प्रॉब्लम्स ना आए।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो उस टाइम की तुरंत की तुरंत दवा होती है जी, इमरजेंसीज में भी।
जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। एक अहम सवाल ये भी है मैम कि यदि कोई बीमारी पहले से ही फैली है, बहुत ज्यादा जड़वत हो चुकी है शरीर में, तो उसमें क्या कोई प्रिवेंटिव मेजर्स या बचाव की दवा हम कह सकते हैं होम्योपैथी में मौजूद है?
जी।
जी।
अभी इन दिनों में, इन सालों में, तीन चार सालों में कोरोना से पूरा विश्व हिल चुका था।
जी। जी।
वैक्सीन्स बनी नहीं थी, सब लोग उस दवा की तलाश में सब लोग थे।
जी। हम्म।
तो एज अ होम्योपैथ हम लोगों ने भी ऐसी कुछ रिसर्चेस की है जिसमें कि कुछ बचाव की दवा हमने देखा। और बचाव की दवा जब ही निकल पाती है जब एक सिम्टम यानी लक्षण समूह जब हमें उस सिटी का वो जब मिलता है, तो अगर वो लक्षण समूह हमें जैसे दस पे मरीज हैं तो दसों में एक जैसे लक्षण दिखते तो हम उस लक्षण समूह को लेकर के हमारी जो होम्योपैथी की दवा होती है उससे मैच करती हुई दवा निकालते हैं।
जी। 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 हम्म।
वही दवा सभी लोगों के लिए कारगर होती है। और अगर उस दवा को हेल्दी कंडीशन में हम दे दें, बचाव की दवा को, तो इम्यून सिस्टम जो उसका गिरा हुआ होता है वो बूस्टअप होता है और एज ए इम्यून बूस्टर भी वो काम करती है और फिर उस व्यक्ति का कवच जैसा तैयार होकर के फिर वो उस बीमारी से बचा रहता है।
हम्म। जी। हम्म।
वो दवा होती है मास्टर ड्रग।
हम्म।
मास्टर ड्रग का मतलब यह होता है वो दवा उनमें भी काम करेगी। फॉर एग्जाम्पल कोरोना है, किस आज हमारे आसपास तो था ही, दूसरा है पीलिया फैला हुआ होता है, डेंगू फैला हुआ होता है, मलेरिया है, मौसमी इन्फ्लुएंजा है ना, फ्लू बोलते हैं उसको कॉमन लैंग्वेज में, ये सारी बीमारियां बैक्टीरिया वायरस हमारे आसपास हमेशा मौजूद होते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
तो उससे भी एक इम्यून सिस्टम आपका प्रॉपर रहता है और आप उन बीमारी से भी बच सकते हैं। तो इस तरह के होम्योपैथी में ही बचाव की दवा है।
बिल्कुल।
मैं बार बार यही कही ना आपसे कि लोग बीमार होने के बाद डॉक्टर के पास जाते हैं, ठीक है, लेकिन हम हेल्दी कंडीशन में भी अपनी दवा लेकर के उसको पहले ही हम बचा सकते हैं।
जी। हम्म।
ये बहुत अच्छा बेनिफिट है हमारे होम्योपैथिक साइंस का, तो इसका आप लोग को लाभ लेना चाहिए।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल। अब आ, कार्यक्रम के जी।
लास्टली लास्टली सबसे इम्पोर्टेंट बात कहूँगी, अभी का जो दौर चल रहा है, आज से आप 20 साल, 30 साल, 40 साल पहले देख लीजिए, हमारे जो पेरेंट्स, हमारे पेरेंट्स के जो फोर फादर्स थे, उनके अंदर का जो स्टेमिना और परिस्थितियों को संभालने की कंडीशंस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हुआ करती थी। स्टेमिना बहुत स्ट्रांग, इवन वो लोग इमोशनली बहुत स्ट्रांग हुआ करते थे।
बिल्कुल। हम्म।
अभी के समय में सारे लोगों का इमोशनल हेल्थ बहुत खराब हो चुकी है।
हम्म।
इमोशनल हेल्थ के अलावा सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है नींद।
जी।
नींद जो ईश्वर की दी हुई, जो बनाई हुई जो चीज़ है, उस पर लोगों का ध्यान बहुत कम हो गया है।
हम्म।
लोग नींद ठीक से लेते नहीं हैं, बहुत से लोगों की नींद डिस्टर्ब होती है, क्योंकि नींद के दौरान ही सारा रिपेयर सिस्टम होता है।
हम्म। बिल्कुल।
हमारी बॉडी के इन्फ्लेमेशंस या जो भी दिन भर के जो जो होते हैं वो सारा रिपेयर होता है नींद के दौरान।
हम्म। हम्म।
और उस नींद को अगर आप प्रॉपर नहीं लेंगे तो आप कितनी भी दवा खाओ, कोई भी दवा खाओ, ताकत की खाओ, मल्टीविटामिन खाओ, चाहे होम्योपैथी, आयुर्वेदिक, कितनी भी जड़ी बूटियाँ खाइए, आप नहीं ठीक हो पाएंगे।
हम्म। बिल्कुल।
तो इम्पॉर्टेंट इज़ आपका नींद, फिर आपकी इमोशनल हेल्थ, उसके लिए आपको दवा के अलावा एक मेडिटेशन थेरेपी भी होती है, उसको साथ में एक्सरसाइज होती है, फिर खान पान होता है, इन सारे चीज़ों का कोऑर्डिनेशन से तब आप हेल्दी होते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मैं तो यही कहूँगी कि जो जीवन में दौड़ लगा रहे हैं, आज रेस लगा रहे हैं, वो अपने आप को भूल जाते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
तो सबसे पहले पूरे 24 घंटे में एक घंटा आपको अपने आप को देना है, अपनी हेल्थ को देना है।
हम्म।
अपने विचारों को देना है, अपनी पॉजिटिविटी को बढ़ाना है, तब आप अपने आप को बैलेंस कर पाओगे। नहीं तो आ, कभी भी कुछ भी हो सकता है, कभी भी।
जी। हम्म।
और आपके साथ कुछ हुआ तो आपके जो पीछे जो जुड़े परिवार हैं, आपके दोस्त हैं, वो फिर डिस्ट्रैक्ट होते हैं।
हम्म।
इसलिए सबसे प्राइमरी है health. Health is wealth and prevention is better than cure.
बिल्कुल। बिल्कुल।
जी, यही मेरा मैसेज है। तो stay healthy and stay happy.
बिल्कुल, stay healthy and stay happy. और जिस तरह से इस कार्यक्रम की शुरुआत से ही हमने समझा कि किस तरह से फिजिकल आप फिट हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इंटरनली भी आप फिट हो। अंदर बहुत सारी चीजें होती हैं, वो आपके थॉट्स हो सकते हैं, किसी अलग तरह का विचार हो सकता है जो आपको डिस्टर्ब करे और फिर वो चीज आगे चलकर किसी बीमारी में तब्दील हो जाए और ये बहुत घातक स्टेज फिर साबित होता है। आज हमने मैम से ये भी जानने की कोशिश की कि होम्योपैथी किस तरह की चिकित्सा पद्धति है, किस तरह के इलाज में कारगर होती है, और सबसे बड़ी भ्रांति जो ये थी मैम कि ये पद्धति देर से काम करती है, इमरजेंसी में इसका उपयोग नहीं हो पाता, इस पर भी आपने प्रकाश डाला और जो सच्चाई है वो दर्शकों के सामने रखी। मैम, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस कार्यक्रम में आने के लिए और दर्शकों को इस विषय पर अहम जानकारी देने के लिए। और इसी के साथ India Health में आज के एपिसोड में फिलहाल इतना ही। अगली बार हम फिर हाजिर होंगे किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।